हेलो फ्रेंड्स, सर्दियाँ आ गई है और आप सभी के घरों में चावल के आटे की रोटी, मक्के के आटे की या फिर बाजरे के आटे की रोटी बनानी शुरू हो गई होगी। और आज हमारे किचन में बनने जा रही है मक चावल के आटे की रोटी और पराठा, दोनों ही बिल्कुल ही आसान तरीके से। और चावल के आटे की रोटी गरम गरम मक्खन के नाल बड़ी ही टेस्टी लगती है। चलो बनाना करते हैं स्टार्ट। देखो मैंने ले लिया है चावल का आटा लगभग डेढ़ कटोरी और उसके बाद डाल दिया मैंने टेस्ट के अकॉर्डिंग नमक और थोड़ा सा डाला मैंने धनिया कटिंग करके। बाकी आप यहाँ पर मेथी भी डाल सकते हैं, जो हरी मेथी होती है होती है वो भी आप डाल सकते हो। बस मैंने यहाँ पर हरा धनिया ही डाला है और उसके बाद मैंने यहाँ पर नॉर्मल पानी ही लिया है, या फिर मैंने पानी को गर्म बिल्कुल भी नहीं किया या फिर बिल्कुल ठंडा पानी होता है वो भी नहीं लिया, मैंने नॉर्मल पानी ही लिया है। उसी से मैं आटा तैयार करूँगी और यहाँ पर मैंने आटा तैयार कर लिया है। उसके बाद मैं आपको रोटी बनाना बताती हूँ। देखो यहाँ पर मैंने लोई ले लिया है, जो जो हम नॉर्मल गेहूँ के आटे की लोई बनाते हैं, पेड़ा बनाते हैं, हम उससे थोड़ा बड़ा लेंगे। चावल के आटे वाला पेड़ा हम थोड़ा बड़ा लेंगे, ठीक है। ये मैंने पेड़ा तैयार कर लिया है। उसके बाद हम थोड़ा इसमें यहाँ पर सूखा आटा लगाएंगे। सूखा आटा हम ले लेंगे यहाँ पर। और यहाँ पर जो मैंने सूखा आटा लिया है, कोई दूसरा आटा नहीं लिया है, जो चावल का आटा है हमने वही आटा लिया है। और इसको हम यहाँ हाथ से थोड़ा थोड़ा प्रेस करेंगे, हाथ का दबाव देते हुए यहाँ पर हम हथेली का, और साथ में जैसे हमें यहाँ थोड़ा सूखा लगता है ना कि हमारा आटा ख़त्म हो चुका है नीचे का, तो थोड़ा सा आटा हम और लगा लेंगे। बस चिपकना नहीं चाहिए। अगर थोड़ा ज़्यादा आप आटा डालना चाहते हो यहाँ पर डाल सकते हो। देखो हाथ से हम थोड़ा सा प्रेस करते हुए ऐसे बढ़ाते जाएंगे रोटी को और ये आराम से बन जाएंगी। ध्यान ये रखना है कि बीच में ज़्यादा आटा नहीं लगाना, हमें जिसके साइड साइड है, किनारे किनारे है, वहाँ पर हम आटा थोड़ा इसमें डालना पड़ेगा, फिर हमारी रोटी आसानी से बन जाएगी। बिगनर हो तो भी हम इसको आसानी से बना सकते हो, कोई तामझाम कोई ज़्यादा झंझट नहीं होता, बिल्कुल ही आसानी से बन जाएगी। या फिर आप यहाँ पर चकला बेलन भी ले सकते हो, उससे भी आपकी रोटी आसानी से बन जाती है। अगर हम यहाँ पर चकले बेलन का यूज नहीं करना चाहते तो कोई बात नहीं, हम हाथ से बना सकते हैं बहुत आसानी से, बहुत इजी बन जाता है। बस आपको ध्यान ये रखना है कि हाथ का ज़्यादा प्रेशर इसके ऊपर नहीं डालना। हम धीरे धीरे इसको बनाएंगे और बीच बीच में थोड़ा आटा लगाते रहेंगे, हमारी रोटी आसानी से बन जाएगी। और यहाँ पर मैंने रोटी को पलट के लगा लिया है घी, क्योंकि मैं आज अभी बनाने वाली हूँ इसका पराठा। पहले हम इसका पराठा बनाते हैं। मैंने यहाँ पर देसी घी यूज किया है और यहाँ पर हमारा पराठा तैयार है, ठीक है। इसका पराठा बनाने के बाद फिर मैं बताती हूँ कि रोटी कैसे बनती है। रोटी भी जैसे हम गेहूं की रोटी बनाते हैं ना, ऐसे ही हमारी रोटी बिल्कुल फूली फूली बनेगी। ऐसा नहीं है कि रोटी हमारी फूली फूली नहीं बनेगी, बड़ी फूली फूली रोटी आती है, वो भी बना के दिखाती हूँ। बड़ी टेस्टी बनती है और बहुत ही आसानी से बिल्कुल ईजी बनती है। बस ये ध्यान रखना है कि ज़्यादा प्रेशर हाथ का नहीं डालना, बिल्कुल धीरे धीरे हमें दबाते हुए रोटी तैयार करनी है और उंगलियों से बीच बीच में और बीच बीच में जो हाथ की हथेली होती है उससे हम दबाकर रोटी बनाएंगे। हमारा पराठा है तैयार। देखो हम मक्खन के साथ बड़ी टेस्टी रोटी बनती है। सर्दियों में तो आप इसको बनाओ, खाओ, इंजॉय करो।
और सर्दी में तो लगभग सभी के घर में यह रोटी बनती ही है, जैसे बाजरे की रोटी हो गई, मक्की की रोटी हो गई या फिर चावल के आटे की रोटी हो गई। ठीक है, अभी देखो मैंने यहाँ पर तवे पर रोटी डाल दी थी, उसके बाद इसको पलट भी दिया था। अभी मैं इसकी भी रोटी बना के दिखाती हूँ। देखो मेरी कितनी फूली फूली रोटी तैयार हुई है। अगर वीडियो अच्छी लगी है तो लाइक करना, शेयर करना, अगर चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करना मत भूलना। आप और इसमें मैंने ऐसे भी नहीं किया है कि आटा मैंने दस मिनट के लिए गूंद के रख दिया, नहीं, मैंने सिर्फ तुरंत आटा गूंद लिया और तुरंत ही रोटी बना दी। सच में बहुत सॉफ्ट रोटी बना बनी है, एक बार ट्राई ज़रूर करना।